हेलो फ्रेंड्स जी वेलकम, आ जाओ जल्दी से सभी लोग। क्लास आपकी शुरू हो चुकी है। तरीका एक अलग होगा लेकिन बहुत ही मस्त तरीका होने वाला है आज। जल्दी से लाइव आ जाइए, देखते हैं कौन-कौन जुड़ चुका है। बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है आप सभी की। फटाफट आ जाओ, रात्रि का नौ बज चुका है और आपकी क्लास आज रात नौ बजे से होगी। देखते हैं कौन-कौन जुड़ चुका है हमारे साथ। आ जाइए जल्दी से, तुरंत आ जाइए, देर नहीं। देखिए मित्रों जल्दी से जुड़ जाइए, हम देखते हैं कौन-कौन हमारे साथ जुड़ चुका है। जो भी जुड़े हैं कमेंट करके बताइए, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है। ओके जी, अंजलि कुमारी, एल बी एस, नेहा यादव सब जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। आ जाओ जल्दी से, फटाफट आ जाओ तुरंत बिना देर करे हुए। देखिए आज बहुत ही मस्त क्लास होने वाली है, प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए यार। इसमें हो क्या रहा भाई। चलिए तो अच्छा, आप लोग एक बात बताइए, एक बात बताइए, राहुल जी जुड़ चुके हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आठ एक्स में हम बोलें कि आप चार से भाग करो तो कितना आएगा? जल्दी से इसको बताओ बेसिक, फिर हम आगे चलें। जल्दी से बता दो तुरंत, सभी लोग कमेंट करके बता दो तुरंत। नेहा यादव, लाल बहादुर जी, विराट अशोक, अंकिता सिंह, सिकंदर कुमार साहू, अमित कुमार, राहुल कुमार, अमितेश कुमार। अरे भाई इतना लोग जुड़े हो क्या? यहाँ पे कोई डांस होने वाला है क्या? जवाब तो दो ना। मैंने कहा आठ एक्स में अगर चार का भाग करेंगे तो क्या आएगा? जल्दी बोलिए कितना आएगा? <clears throat> जानते हो ना आप सभी कितना आएगा कि नहीं जानते हो? देखिए सिंपल सी बात है, इसमें चार से जो है आठ कट जाएगा तो कितना आएगा? दो आ जाएगा, है ना। चार से ये कट जाएगा तो दो आ जाएगा, और जो यक्स है कुल मिला के क्या हो जाएगा? दो यक्स। अंजलि कुमारी चल नहीं रहा है। अच्छा ये भी लफड़ा है ना चलने का भी, पता नहीं यार भाई चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्या हो रहा है। विराट अशोक का तो चल रहा है, इनका दो उत्तर आ चुका है। चल रहा है कि नहीं बताओ यार, ये भी एक बहुत बड़ा टेंशन है। देखिए उसके बाद हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। देखिए साथियों टॉपिक वाई का square plus six x plus one में, जैसे अगर हमें भाग करना होता पंद्रह में और किससे करना होता दो से, तो आप लोग ये बताओ पहले आप कितना बार ले जाते? पहले हम सात बार ले जाते। आ, यार इसी पे कमेंट भी आ रहा है, ये गड़बड़ है, मैं कमेंट रोक दे रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। बात समझ रहे हो ना, थोड़ा सा रुकना, भागना मत कहीं, कहीं मत जाना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, टेंशन मत लेना बिल्कुल, ठीक है।
हाँ चलिए ठीक है। देखिए तो हम बता क्या रहे थे कि पंद्रह में अगर हम दो से भाग करते तो आप सभी जानते हो सात बार जाता और ये चौदह हो जाता, घटा लेते तो वन आता। इसको तो हर कोई जानता है ना, बोलो जानते हो ना, इसको जानते हो ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है। तो इसी तरह से हमें क्या करना है साथियों, छोटी-छोटी बात लेकर के चलना है और वो छोटा-छोटा बात क्या है वो आपके सामने है जो भी है, ठीक है। अ, थोड़ा सा रुकना, इसमें थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा शुरू में, अ, बाकी कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। नेहा यादव नहीं चल रहा है, सिकंदर कुमार साहू जी दिक्कत हो रही है, लाइव में दिक्कत हो रही है। अच्छा
देखिए तो हम बता क्या रहे थे पंद्रह में अगर से भाग करते तो आप सभी जानते।
आ, हमारे समझ से तो चल रहा है यार। देखिए हो सकता है थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा हो, बफरिंग हो रहा हो। हाँ तो देखिए फिर क्या करेंगे हम, <clears throat> हमें यहाँ पर लाना है क्या, आठ y square plus six y plus one लाना है। तो ऐसे तो आएगा नहीं ये, ठीक है। जैसे अगर हम बोलें कि बारह में भाग कर लो दो से तो छः बार जाएगा, कितनी बार जाएगा बारह में अगर आप दो से भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा, छः बार जाएगा ना, छः बार जाएगा। यानी कि हम ऐसा बोलें कि दो का छः में गुणा करें तो बारह आएगा। बोलो आएगा ना, आएगा ना। कोई दिक्कत होगी तो बता देना, बिल्कुल टेंशन मत लेना। सोनू सर जी हम आ जाएंगे कल, कल आ जाएंगे सोनू सर, कल आएंगे हम। हाँ तो देखिए ये आएगा। उस तरह से हमने क्या किया, टू वाई का भाग किया किसमें, टू वाई से पहले, हम्म, कैसे समझाऊं ऐसे, देखिए इधर रुक रुक के चलता है। अच्छा दुर्गेश जी शुरू से आप देखिए, यहाँ पे शुरू से अभी नहीं होने वाला है। देखिए इधर मतलब समझिए आप लोग, इधर मतलब समझिए। यहाँ थोड़ा पहला नंबर तो डिस्टर्ब हो रहा है, कमेंट आ रहा है, मैं इसको हटा देता हूँ। ये क्लास आज नया तरीका से है ना, ये लो बस, ठीक है। अब ना आएगा ना कमेंट कि अभी भी आएगा। चलिए <clears throat> तो हमें क्या करना है, हमें किसी तरह से दो वाई में गुणा करके क्या लाना है, आठ वाई का स्क्वायर लाना है, आठ वाई का स्क्वायर। अब आप लोग ये बताओ कि किससे गुणा कर दें हम इसमें जिससे आठ वाई का स्क्वायर आ जाए, किससे गुणा कर दें कि आठ वाई का स्क्वायर आ जाए, बताइए, किसी को पता है? बताइए बताइए बताइए। थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा है साथियों, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। थोड़ा सा दिक्कत हो रही होगी ना आप सभी को यार, इसी में ब्रश भी चलाना है मुझे, प्रॉब्लम ये है। तो हमने क्या किया, दो वाई का गुणा किया किसमें, दो वाई का हमने गुणा किया चार वाई में। ये देखो इधर दो वाई का अगर हम चार वाई में गुणा करेंगे तो क्या होगा, आठ वाई का स्क्वायर। बोलो हो जाएगा कि नहीं? इतना समझ में आया ना, इतना पक्का आया, कोई दिक्कत तो नहीं ना इसमें? यानी कि दो का चार में गुणा किया आठ हो गया और वाई का वाई में किया इसलिए वाई स्क्वायर हो गया। तो इस तरह से अगर आप यहाँ पर समझें तो दो वाई का हमने चार वाई में गुणा किया तो देखो आठ वाई का स्क्वायर हो गया, बराबर हो गया। बस पहला पद हमें बराबर करना है, दूसरा चाहे बराबर हो या ना हो उससे नहीं मतलब है। फिर क्या करेंगे हम, फिर क्या करेंगे, अब उसी जो चार वाई बचा है ना, उस चार वाई को पकड़ के क्या करेंगे, उस चार वाई से ही पकड़ के इसके साथ वाले में गुणा करेंगे वन में। तो आप लोग ये बताओ चार वाई का वन में गुणा करोगे क्या आएगा, जल्दी से बोलो। फोर वाई का वन में गुणा करोगे तो फोर वाई आएगा, क्योंकि किसी भी नंबर में अगर उसी नंबर से हम लोग मल्टीपल करते हैं तो क्या होता है, आप सभी लोग जानते हो वही नंबर आता है ना। बोलो वही नंबर आता है कि नहीं आता है ना, अशोक सिंह जी बिल्कुल। तो देखिए हमने क्या किया, टू वाई का गुणा किया फोर वाई में, इस तरह से आठ वाई का स्क्वायर आ गया और फिर टू वाई ख़त्म हो गया इसका काम। अब क्या किया, इस फोर वाई का गुणा वन में किया तो ये हो गया फोर वाई, इस तरह से ये बराबर हो गया। और हम क्या करेंगे, इसके बाद इसको घटा लेंगे। घटाने के लिए चिन्ह बदल देंगे, जो प्लस है माइनस, जो माइनस है उसको प्लस। इस तरह से देखो ये माइनस का आठ वाई और ये प्लस का आठ वाई, ये घट गया या कट गया, ख़त्म हो गया। और ये माइनस का चार वाई और ये प्लस का छः, ठीक है, रुक रुक के चल रहा है। देखो लाइव है ना, इसलिए इसमें दिक्कत हो रहा है, गांव में है, नेटवर्क की समस्या आप सभी को पता है, लाइव के बाद ये रुकेगा नहीं। हाँ तो आप लोग एक बात बताओ, हमने क्या किया है, छः वाई से चार वाई को घटाया है। अब बताओ कितना आएगा, कोई बताए कितना आएगा। देखो ये आसानी से समझ में नहीं आएगा, ये भी बात हम बता दें, दिमाग बहुत लगाना पड़ेगा इसमें। हाँ बाबू, अगर दिमाग ना लगाओगे तो ना समझ में आएगा, चूँकि बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें। देखो अगर हम इसको छोड़ दें, इसको बात करें, धन छः से माइनस चार तो क्या आएगा। देखिए नेहा यादव, मोहम्मद नसीम जी दो आई आएगा, बिल्कुल सही। तो आप जानते हो दो आएगा ना, यहाँ यहाँ पे क्या है, वाई का लफड़ा है तो वाई आ जाएगा साथ में, मतलब टू वाई आएगा, बस ना इतने तो होगा। देखिए आज क्लास का थोड़ा तरीका अलग है, इस वजह से थोड़ी समस्या हो रही है आपको भी हमें भी, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, लेकिन अगली बार नहीं होगा। तो वाई का गुणा किस में करें कि आठ वाई का स्क्वायर आ जाए, आप लोग बताओ, जल्दी से बताओ। दो वाई का गुणा किसमें करें कि आठ वाई का स्क्वायर आ जाए। तो सिंपल सी बात है, दो वाई का गुणा चार वाई में करें तो आठ वाई का स्क्वायर आ गया। पहले दो का गुणा चार में किया, आठ आया, फिर वाई का गुणा चार में करके वाई का स्क्वायर प्राप्त किया। इस तरह से ये पहला हो गया था, हमने इसको घटा लिया, ये देखो कट गया। और फिर ये घट गया, घट गया तो दो आई आ गया, ऊपर से हमने वन बचा था यहाँ बगल में लिख लिया। अब ये बन गया क्या, टू आई प्लस वन बच बन गया। क्या बन गया, टू आई प्लस वन बन गया। अब क्या करना है, ऊपर अगर आप लोग ध्यान दो तो क्या है, यहाँ पे देखो टू आई प्लस वन है ना, टू आई प्लस वन है ना। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, जो लोग समझ रहे हैं ध्यान दीजिएगा, अगर टू आई प्लस वन का हम क्या करें, किसमें गुणा कर दें कि टू आई प्लस वन आ जाए, कोई बताए, कोई बताए किसमें करें। देखो कोशिश करोगे तो चलेगा, ट्राई करते रहो चलेगा, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। बताइए जल्दी बताइए, बोलिए जल्दी बताइए क्या प्रॉब्लम है, बताइए कितने से करें, वन से ना, वन से मल्टीपल करें ना, हाँ जी बिल्कुल ठीक है। तो वन से मल्टीपल करें तो क्या हुआ, इसके बराबर आ गया। और इस तरह से फिर जब ये नीचे आ गया टू आई और प्लस का वन आ गया, तो हमने क्या किया, इसको आपस में घटा लिया चिन्ह बदल करके, और ये कट गया, बराबर कितना आ गया, जीरो आ गया। ठीक है, बात समझ में आई ना। अन्नू साकेत जी बताइए आपको क्या समस्या हो रही है, अन्नू साकेत आपको क्या समस्या हो रही, आगे चलें। ठीक है, तो ये हो गया इस तरह से आंसर इसमें क्या है। हाँ आकाश गुप्ता जी बिल्कुल ठीक है। अब देखो दूसरा सवाल दिख तो रहा है ना पूरा। चलिए दूसरा थोड़ा टफ है, <clears throat> हम क्या करना, लफड़ा वाला सवाल है, मतलब थोड़ा सा रिस्की है। अच्छा हमें एक बात बताओ आप लोग, एक बटा दो में हम किसका गुणा करें, एक बटा दो में हम किसका गुणा करें कि चार हो जाए, जल्दी से बताओ, किसी को पता है? वन अपान टू में हम किसका मल्टीपल करें कि फोर हो जाए, कोई बताएगा? एनीवन? देखो सिंपल सी बात है, आप जानते हो नीचे क्या है, टू है ना, नीचे टू है। अगर हम किसी से भी गुणा करेंगे तो क्या होगा, ये मतलब कट जाएगा। जैसे देखो ये दो चौका आठ, चार आया बराबर ना, मतलब समझना, यानी कि वन अपान टू में हम किसका मल्टीपल करें कि क्या आ जाए, फोर आ जाए। इस तरह से अगर कहीं मिलता है तो जितना लाना है उसका दो गुना यहाँ गुणा करोगे। ये बात समझ में आई? जल्दी से यस बोलो और तुरंत इस क्लास को लाइक कर दो बिल्कुल।
देखिए नहीं चल रहा है तो आप लोग इसको बाद में देख सकते हैं। लाइव में हमें पता है नेटवर्क की डिले हो रहा है, थोड़ा नेटवर्क जो है पूरा डेटा नहीं पा रहा है, तो आप लोग इसको बाद में देख सकते हैं, ठीक है। हम रिकॉर्ड कर देने, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में देखिएगा। चलिए, हाँ ठीक है, अच्छा ठीक है, ये तो आ गया। अब ये बताओ माइनस वन अपान टू में, माइनस वन अपान टू में किससे गुणा करें आ, कि क्या आए, आठ आए, या सॉरी चार आए, मतलब क्या आए, चार आए। माइनस वन अपान टू में किससे गुणा करें कि क्या आए, फोर आए। जल्दी बताओ तुरंत, किससे करें। एक बात ध्यान देना, यहाँ पर जिसमें गुणा करना है वो माइनस में दिया है, है ना, हमें आंसर को प्लस में लाना है, तो क्या करेंगे कि प्लस में हो जाए, क्या करेंगे कि प्लस में हो जाए। यहाँ हम जिससे भी गुणा करेंगे माइनस से करेंगे, तो हम माइनस आठ से गुणा करेंगे, आप जानते हो दो से कट जाएगा चार, ठीक है, दो से कट जाएगा कितना आ जाएगा चार, और चूँकि इसका माइनस और इसका भी एक माइनस, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस वन का माइनस फोर में हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा प्लस आठ। बात समझ में आई ना। तो इस तरह से हमने क्या किया था, माइनस वन अपान टू का मल्टीपल किया था आठ में। तो साथियों जब माइनस वन अपान टू का मल्टीपल हमने किया था माइनस आठ में, तो हमें क्या मिला था, minus four into minus one, मतलब कुल मिला के प्लस का फोर मिला था, है ना, प्लस का फोर मिला था। तो ये देखो इस तरह से यहाँ पर ये पहला वाला पद बराबर हो गया, ये फोर आ गया, ठीक है, क्या आ गया, फोर बराबर आ गया। आप देखना उसके साथ में जो लगा है, यानी कि जेड लगा है ना, उसके साथ क्या लगा है, जेड का घात तीन था ना, यहाँ पे देखो जेड का घात तीन था। तो आप, आप हमें एक बात बताओ, जेड में हम किससे गुणा करें कि जेड का घात तीन आ जाए, जल्दी बताइए। इरशाद खान जी हम आपको देख पा रहे हैं, आप परेशान मत होइए, जो चल रहा है पहले उसको देखिए, बताइए जल्दी बोलिए। जेड का गुणा हम किस में करें कि जेड का घात तीन आ जाए। देखो आप सभी जानते हो गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं ना, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, तो जेड में कह रहा किससे गुणा करें जेड का घात तीन आ जाए। यहाँ पे देखो एक घात है ना, वन घात है, हमें तीन घात लाना है, तो बाबू सिंपल सी बात है, जेड का पावर टू से मल्टीपल कर दो, तो ये वन घात इसकी और टू घात इसकी जुड़ जाएगी, तो जेड का घात तीन हो जाएगा, है ना, हो जाएगा ना। तो इस तरह से हमने क्या किया, आप समझना, वन अपान टू जेड इसका मल्टीपल किया माइनस आठ जेड का स्क्वायर में, ठीक, इतना बात समझ में आई। तो फाइनल में हमें क्या मिला, प्लस फोर जेड का क्यूब मिला।
इतना समझ में आया ना? इतना समझ में आया? हमने minus one upon two Z का गुणा किया माइनस आठ जेड का स्क्वायर में, तो हमें मिला फोर जेड का क्यूब। और देखो यार यही तो लाना था नीचे। बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी बोलो, ऐसे यही तो लाना था ना। तो इस तरह से ये बराबर हो गया। देखिए यहाँ समझाने का तरीका थोड़ा मतलब जगह कम है ना, बोर्ड तो है नहीं है, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो सकती है। तो जब ये बराबर हो गया, इसको घटाते हैं चिन्ह बदल के, चिन्ह बदल दिया, प्लस माइनस कट गया, ठीक है, ये बात ख़त्म हो गई। अब जो ऊपर बच रहा है सिक्स जेड का स्क्वायर, इसको मैंने क्या किया, नीचे लिख लिया, उतार लिया, मतलब यहाँ पे या, ठीक है, यहाँ पर उतार लिया। अब क्या करेंगे, हमें माइनस वन अपान टू में किसी ऐसे संख्या से गुणा करना है कि सिक्स जेड का स्क्वायर आ जाए। अब बोलो किसी के दिमाग में चल रहा है किससे करें, जल्दी बोलो फट से, किससे करें कि हो जाए बराबर। देखो बाबू सिंपल सी बात है, देखो सिंपल सी बात है, हमें पहला नंबर तो छः लाना है ना, छः लाना है, और वन अपान टू का अगर मल्टीपल करना है तो आप जानते हो पहले तो इसको बारह से गुणा करोगे, है ना, बारह से गुणा करोगे तो देखो ये छः आ जाएगा, कट के ना छः आ जाएगा ना, आ जाएगा। और साथ में जेड का स्क्वायर लाना था, इसलिए क्या करेंगे, देखो एक जेड तो इसके साथ है, एक जेड से और गुणा कर देंगे, मतलब कुल मिला के फाइनल में one upon two Z into बारह जेड से इसमें गुणा करेंगे हम, तो क्या आएगा, सिक्स जेड का स्क्वायर। देखो सिक्स जेड का स्क्वायर हमें ये सिक्स जेड का स्क्वायर में लिखा हूँ, प्लस में लाना है, यहाँ माइनस है, अगर इसका गुणा माइनस में लगा के ना करोगे तो प्लस में आएगा, चूँकि हमें माइनस में लाना है, ठीक है, इसलिए क्या हो जाएगा फाइनल में, minus one upon two Z into minus का ट्वेल्व जेड और फाइनल में आएगा सिक्स जेड का होल स्क्वायर। इतना बात समझ में आई? चूँकि दो से ये कट गया तो छः आ गया, और इस जेड का गुणा इस जेड में कर लिया तो जेड का स्क्वायर आ गया, चूँकि एक घात यहाँ एक घात यहाँ जुड़ गया तो सिक्स जेड का स्क्वायर बन गया। इतना बात समझ में आई ना? कोई समस्या नहीं ना अब? चलिए, कोशिश करोगे तो सब आएगा, कुछ भी मुश्किल नहीं है, कोशिश करने से मुश्किल आशा होती है, है ना। चलिए अब क्या करना है, ये कट गया, इसका काम ख़त्म, जीरो लिख दो चाहे काट दो। अब ऊपर बचा है माइनस जेड, इसको प्यार से मैंने यहाँ लिख लिया माइनस जेड, ठीक। अब क्या करेंगे, देखो मैं मार्कर थोड़ा पतला कर लेता हूँ तब मज़ा आता है।
ये लो, अब सही रहेगा ना। ओके, बस बस अब हम लिख भी जाएंगे, उसी में लिख डालेंगे, टेंशन मत लेना, टेंशन मत लेना यार, अब तो सब कुछ होगा। ये देखो पतला पतला चलेगा, है ना। तो क्या करना हमें, minus one upon two Z इसमें किसी भी तरह से गुणा करके माइनस का जेड लाना है। बोलो माइनस का जेड कैसे आएगा? ये जान लो कि माइनस का जेड केवल लाना है, मतलब कोई गिनती नहीं लानी साथ में। तो भाई इसमें दो का लफड़ा है, इसमें दो का लफड़ा है ना, तो क्या करोगे, इसमें दो से गुणा कर दो, बस सिंपल सी बात है। दो से दो कट जाएगा, माइनस का जेड आ जाएगा, और ये बराबर हो गया, घटा लो जीरो आ गया, ख़त्म। बात समझ में आई? ये देखो मैंने दिखाया था ना कि माइनस वन अपान टू में किसका गुणा करें कि चार हो जाए, माइनस वन अपान टू में किसका गुणा करें कि चार हो जाए। तो हमने क्या किया, उत्तर सबसे पहले हम प्लस में गुणा लाने के लिए इसे माइनस के साथ गुणा करेंगे, और इस तरह से हमने आपको दिखाया कि ये कैसे हुआ। ये देखो इधर side minus one upon two का हमने क्या किया, माइनस वन इंटू एट से मल्टीपल किया, फोर प्राप्त किया। तो साथियों ये सवाल इसी तरह से हो चुका है, मुझे नहीं पता था इसको बताने में इतना। ये अगर आपको शुरू से देखना है, वास्तव में सीखना है, तो आप बिल्कुल स्टार्टिंग से देख सकते हैं, ठीक ना। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, क्लास ज्वाइन करने के लिए आपको फाइव फोर्टी नाइन का पेमेंट करना होगा अगर आप शुरू से देखना चाहते हैं तो। तीस सेकंड रुकिएगा। चलिए ठीक है, चलने लगा ना, चलने लगा। अब हम तीसरे में चलते हैं। <clears throat> तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान देना। करा निम्नांकित प्रश्नों में भाग देकर भाजक, भागफल, भाज्य तथा शेषफल बताइए। आपको यहाँ पर हम समझा दें थोड़ा सा, इधर देखना ध्यान से। भाजक को डिवीजर बोलते हैं। जैसे इसको आपको शुद्ध देसी भाषा में समझा दें तो अगर आप पंद्रह में दो का भाग करोगे तो दो सते चौदह है ना, इसको घटाओगे वन आएगा। इसमें इसको क्वाशिएंट बोलते हैं, जिसे हिंदी में आप भागफल बोलते हो, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, शेषफल बोलते हैं। जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हैं, इंग्लिश में डिवाइजर बोलते हैं। और जिसमें भाग करते हैं डिविडेंड होता है, इसे हिंदी में भाज्य बोलते हैं।
बात समझ गए ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते। कमेंट तो करो तब मालूम चले ना किसको आ रहा किसको नहीं आ रहा, नहीं बोलोगे तो कहाँ से पता चलेगा। आगे देखिए, इसका स्पष्टीकरण मैं पहले दिखा देता हूँ तब आप समझोगे। ये बत... जल्दी बताओ किससे करें भाई, सिंपल सी बात है, सात का गुणा करना है, क्या लाना है, चौदह लाना है। आप जानते हो दो से कर दें तो चौदह आ जाएगा ना, आ जाएगा। लेकिन इसमें यक्स का लफड़ा है, तो क्या करेंगे, यक्स की तो कोई टेंशन नहीं, इसके साथ यक्स लगा है ना, ये तो मुफ्त में मिल जाएगा। मतलब दो से गुणा कर दो तो ये देखो चौदह एक्स आ गया, आ गया ना। तो बस मैंने किया क्या था, यही तो किया था, कोई और कुछ किया था। ये क्या, दो एक्स का गुणा किया सात एक्स में, इक्वल आया चौदह एक्स का स्क्वायर। क्या आया, फोर्टीन एक्स का स्क्वायर। और इस तरह से देखो यहाँ पर ये फोर्टीन एक्स का स्क्वायर बराबर हो गया। क्या हो गया, फोर्टीन एक्स का स्क्वायर बराबर हो गया। हो गया कि नहीं हो गया, हो गया ना। फिर क्या किया, चिन्ह को बदल दिया, इसको काट दिया, कट गया, घट गया, ठीक। अब आगे समझना, आगे क्या होता है उसको देखना। आ, देखो मैं मार्कर थोड़ा और पतला कर लेता हूँ, अब ना होगा इतना पतला। हाँ अब क्या हुआ, लेकिन आ, देखो यहाँ पे झंझट ये फंस रहा था कि हमने दो से गुणा तो कर दिया, लेकिन दो से गुणा अगर सात में किया तो इसका पड़ोसी है चार ना, ये ना मानेगा, इसमें भी आपको गुणा करना ही होगा। तो फिर क्या करेंगे हम, इस दो एक्स का गुणा हम चार में भी करेंगे, और वो भी माइनस में है तो माइनस में ही करेंगे। तो बताओ कितना आएगा, जल्दी से बोलो कितना आएगा। लाइव चल नहीं रहा, मुझे पता है आप लोग को काफ़ी दिक्कत हो रही, सब भाग जा रहे हैं, टाइम लॉस हो रहा है ना इसमें, ये बफरिंग कर रहा है ना। चलो ठीक है, रिकॉर्ड कर दे रहे हैं इसको, अनलिस्टेड करके अब रिकॉर्ड करेंगे, बाद में दिखाएंगे आप सभी को, ठीक ना। तो क्या हुआ इसमें, हुआ क्या, देखो यार सिंपल सी बात है, दो का चार में गुणा करोगे आठ आएगा, चूंकि माइनस में इसलिए माइनस आएगा, और साथ में एक्स लगा इसलिए एक्स आएगा। तो वही तो किया था, देखो यहाँ पे क्या आया था, आठ एक्स आया ना, और फिर चिन्ह बदल दिया, माइनस था तो प्लस कर दिया। अब देखो माइनस का जब प्लस हो गया ना, तो प्लस का आठ एक्स और ये प्लस का तेरह एक्स जुड़ जाएगा, इक्कीस एक्स हो गया। ये देखो इक्कीस एक्स आया ना, आया। फिर क्या किया, बगल में साथ में पंद्रह था उसको नीचे उतार लिया। अब इस तरह से हमारा क्या बन गया, इक्कीस एक्स और माइनस पंद्रह। अब क्या करेंगे, करना क्या है, अब सिंपल सी बात है, ऊपर हम कितनी बार ले जाएं कि इक्कीस एक्स आ जाए। अब आप ये बताओ सात एक्स में हम किससे गुणा करें कि इक्कीस एक्स आए। आया दिमाग में कोई सवाल?
बताइए किससे करें कि इक्कीस एक्स आए? देखो सिंपल सी बात है, तीन से कर दो बाबू, तीन से करोगे तो तीन सते इक्कीस, इस तरह से इक्कीस एक्स आ जाएगा। और हमने क्या किया, ये तीन से ऊपर ले गए, तीन से गुणा करोगे सात एक्स में तो ये हो जाएगा इक्कीस एक्स, है ना। और फिर अब तीन से गुणा चार में भी करना है बगल वाले में, तो ये चार माइनस का था, माइनस का चार प्लस का तीन करोगे माइनस का बारह आएगा। और इस तरह से हमने क्या किया था, ये माइनस का बारह भी यहाँ लिखा था। उसके बाद ये क्या होगा, अब ये घट जाएगा, घट जाएगा मतलब कट जाएगा, ये भी चिन्ह बदलेगा, ये भी घट जाएगा, तो ये तीन आ जाएगा माइनस का। इस तरह से माइनस तीन क्या हो गया, आंसर हो गया। आप लोग इस पीडीएफ फाइल को भी प्राप्त कर सकते हैं, उनको भी क्लास करना है वो बड़े ही सूझबूझ के साथ व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें जिनको कंप्लीट मैथ पढ़ना है, ठीक है। जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता है वो इस नंबर पर मैसेज करें। लेकिन एक बात ध्यान दें, इस नंबर पर अगर आप मैसेज करते हैं तो क्या होगा पता है, ये आठ है, आठ, ये एक ही बार था, मिटा दो इसको, ठीक। इस पर मैसेज करेंगे, आपको बता दें इस पर आपको पाँच सौ उनचास रुपये का एक बार पेमेंट करना पड़ेगा, फिर आपको जीरो लेवल पूरा कंप्लीट मैथ मिलेगा व्हाट्सएप पर। अगर आप इसको नहीं करना चाहते हैं बिल्कुल ना करें, फ्री वाली क्लास यूट्यूब पर देखें, उसके लिए pvrstudy को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को ऑन करके रखें, यूट्यूब पर फ्री में देखते रहें, व्हाट्सएप पर मैसेज ना करें, ठीक है। सर ये प्लस आठ में क्या आया पता नहीं, आप क्या कह रहे हो जी, समझ में नहीं आ रहा है।